पहले चरण में 35 अफसरों को बनाया खंड शिक्षा अधिकारी। यादव सरकार का नवाचार, पीएससी सेलेक्ट अफसर संभालेंगे शिक्षा विभाग की कमान। प्रदेश की लचर हो रही शिक्षा व्यवस्था में कसावट लाने और शिक्षा का स्तर ऊंचा उठाने की गरज से मुख्यमंत्री मोहन यादव ने नवाचार करते हुए अब शिक्षा विभाग की कमान उन अफसरों को सौंपने का निर्णय लिया है जो अफसर अभी तक डिप्टी कलेक्टर या उस लेवल के अधिकारी बनाए जाते थे। दरअसल सरकार ने अब शिक्षा विभाग में अधिकारियों के पद पर शिक्षकों को बैठाने के बजाय उसको जिम्मेदारी पीएमई फाइट अफसरों को देने का निर्णय लिया है। इस क्रम में 35 अफसरों को विभिन्न जिलों में खंड शिक्षा अधिकारी BEO बनाया है। सरकार की योजना आगे जाकर इन अफसरों को जिला शिक्षा अधिकारी और संयुक्त संचालक जैसे पदों पर पदोन्नत करना है। अभी तक पीएससी एग्जाम पास करने वाले अभ्यर्थियों को एसडीएम, डीएसपी, आरटीओ, बीडीओ, अल्पसंख्यक अधिकारी, जिला खाद्य विपणन अधिकारी, असिस्टेंट कमिश्नर व्यापार कर आदि पदों पर ही नियुक्त किया जाता था, जो आगे प्रमोशन होकर शीर्ष पदों तक पहुंचते थे। इन अफसरों को अभी तक शिक्षा विभाग में पदस्थी नहीं की गई है, लेकिन प्रदेश की नई सरकार ने अब पीएससी पास अफसरों को शिक्षा विभाग में भी पदस्थी देने का नवाचार कर दिया है। इसके तहत 35 अफसरों को खंड शिक्षा अधिकारी के दायित्व सौंपे गए हैं। 15 अफसर फिलहाल रिजर्व में रखे हैं, जिन्हें भी शीघ्र ही अन्य जिलों में खंड शिक्षा अधिकारी के पदा पर ही नियुक्ति दी जाएगी। यह नियुक्ति 50 प्रतिशत फॉर्मूले के तहत की जानी है, यानी शिक्षा विभाग में अधिकारियों के 50 प्रतिशत पद पीएएसी अफसरों से भरे जाएंगे। फिलहाल इन अफसरों की नियुक्ति बोयो स्तर पर हुई है, बाद में इन्हें प्रमोशन देकर जिला शिक्षा अधिकारी बनाया जाना है। अफसर बनेंगे अधिकारी तो सुधरेगी व्यवस्था। पीएससी पास अफसरों को खंड शिक्षा अधिकारी बनाने पर व्यवस्था सुधराना इसलिए लाजमी माना जा रहा है क्योंकि यह अफसर जिस परीक्षा को पास करके आए हैं वे परीक्षा बीएड, डीएड जैसी स्कूली परीक्षा से कहीं आला दर्जा की है। ऐसे में खंड शिक्षा अधिकारी के पद पर रहने वाले पीएससी पास अफसर अपना संवाद सीधा कलेक्टर के माध्यम से कर सकेंगे। जिला शिक्षा अधिकारी नाम मात्र के अफसर हो जाएंगे, यानी अगर डीईओ ने कोई गड़बड़ों की तो उनके अधीन रहने वाले खंड शिक्षा अधिकारी दुरुस्त कर सकेंगे। शिक्षकों से कराएंगे सिर्फ शैक्षणिक कार्य। सरकार को महाशिक्षकों से सिर्फ शैक्षणिक कार्य कराने की है। अभी तक शिक्षक अपने प्रभाव का उपयोग कर बीओ, डीईओ, सहायक संचालक इत्यादि नियुक्त होते रहते थे। बीआरसी जैसे पदों पर शिक्षक अपनी जुगाड़ लगाकर अक्सर चनकर बैठ जाते थे। सरकार के पास से शिक्षकों में से ही चीआरके जैसे पदों पर नियुक्ति करने के अलावा और कोई चारा भी नहीं था। अब बीआरसी जैसे पद पर भी पॉलिसी पास अफसरों को बैठाया जा सकता है और शिक्षकों से सिर्फ शैक्षणिक कार्य ही लिया जाएगा। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।